AYODHYA में बन रहे मंदिर को लेकर श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने मूर्तिकारों को यह तय करने के लिए लगाया है कि रामलला की मूर्ति कैसी दिखेगी, साथ ही किस पत्थर से इसे बनाया जाना चाहिए। मूर्ति राम मंदिर के लिए है जो यहाँ राम जन्मभूमि परिसर में निर्माणाधीन है। ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने कहा, हमें संतों और हिंदू विद्वानों से सुझाव मिले हैं कि रामलला की मूर्ति पाँच से छह साल के बच्चे की तरह दिखनी चाहिए। विचार यह है कि केवल एक खड़ी मूर्ति बनाई जानी चाहिए। अधिकांश मूर्तिकारों ने भी इसी तरह के सुझाव दिए हैं। उन्होंने कहा, हर विवरण पर काम किया जा रहा है। वहीं चंपत राय ने आगे बताया कि रामलला की आंख, नाक, कान, चेहरा, पैरों की उंगलियां, धनुष और तीर कितना बड़ा हो, इन बारीकियों को भी देखा जाना चाहिए। बारीकियों पर चित्रकारों ने कहा, पहले वो चित्र बनाकर देंगे, फिर चित्र के आधार पर कई लोग मूर्तियां बनाएंगे, उनमें से फिर निर्णय लिया जाएगा कि कौन सी मूर्ति ज्यादा हृदय को स्पर्श करती है। फिर प्राण प्रतिष्ठा की जाने वाली मूर्ति बनेगी। और वहीं मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने बताया, फिलहाल नवरात्र के लिए परिसर में अस्थायी मंदिर में रामलला की मूर्ति को नौ दिनों तक चलने वाले इस नौ दिवसीय उत्सव के प्रत्येक दिन अलग-अलग रंगों के कपड़े पहनाए जाएंगे। अस्थायी मंदिर में यह अंतिम नवरात्र उत्सव होगा, क्योंकि अगले वर्ष से ये नए मंदिर के गर्भगृह में होगा। रामनवमी के दिन रामलला पीले रंग के कपड़े पहनेंगे, क्योंकि हिंदू धर्म में पीले रंग को शुभ माना जाता है। इस उत्सव के बाद अगले वर्ष से नए भव्य मंदिर में रामनवमी मनाई जाएगी और AYODHYA में बन रहे भव्य राम मंदिर में भगवान राम की मूर्ति कब लगेगी, इस तारीख का ऐलान भी हाल में कर दिया गया है। मूर्ति निर्माण के लिए गठित ट्रस्ट के नए प्रमुख सदस्य और राम मंदिर के प्रबंधन ने कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनवरी 2024 के तीसरे सप्ताह में भगवान रामलला की मूर्ति को उनके मूल स्थान पर स्थापित करेंगे।